दोस्तों, होशियारपुर लोकसभा के लिए आज एक तरह से ऐतिहासिक दिन है। भगवंत मान साहब होशियारपुर लोकसभा के लिए आठ सौ सड़सठ करोड़ रुपए का पैकेज होशियारपुर लोकसभा के लिए लेके आए हैं। भगवंत मान साहब का मेरे पास फोन आया, उन्होंने कहा कि सर आज आपको होशियारपुर आना है। बिल्कुल, आज होशियारपुर के लिए ऐतिहासिक दिन है जब आठ सौ सड़सठ करोड़ रुपए का पैकेज हम अनाउंस करने जा रहे हैं। मैं मान साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इतने अच्छे मौके पर मुझे आज आमंत्रित किया और आपके बीच में आने का मौका दिया। मैं नहीं समझता 75 साल के इतिहास में आज तक कभी ऐसा हुआ होगा कि किसी भी सरकार ने, किसी भी नेता ने होशियारपुर को तरक्की करने के लिए, विकास करने के लिए इतना बड़ा पैकेज, इतने करोड़ रुपए एक साथ होशियारपुर को कभी कोई सरकार देके गई होगी। आज पहली बार हो रहा है। और मैं देख रहा था इसके जरिए अस्पताल बनेंगे, मोहल्ला क्लिनिक बनेंगे, पानी की सप्लाई के प्रोजेक्ट आ रहे हैं, गंदगी साफ करने के सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट लगेंगे, सड़कें बनेंगी, प्लेग्राउंड बनेंगे, मैदान बनेंगे, इतने सारे प्रोजेक्ट हैं पूरे होशियारपुर के अंदर खुशहाली और तरक्की के लिए। ये बहुत ही शानदार पैकेज होशियारपुर के लिए आज ऐलान किया जा रहा है। सबसे बड़ा इसमें है कि होशियारपुर के अंदर एक मेडिकल कॉलेज बनाया जाएगा। जैसा भी मान साहब ने बनाए बताया, आज पंजाब के अंदर चार मेडिकल कॉलेज हैं। एक मेडिकल कॉलेज अंग्रेज बना के गए थे, उसके बाद 75 साल में तीन मेडिकल कॉलेज बने। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद आज तक केवल तीन मेडिकल कॉलेज बने, पटियाला, फरीदकोट और मोहाली। 75 साल में तीन मेडिकल कॉलेज बने और अभी डेढ़ साल हुए आम आदमी पार्टी की सरकार को, हमने पांच मेडिकल कॉलेज बनाने का ऐलान कर दिया। पांच मेडिकल कॉलेज, ये पांचों बनेंगे होशियारपुर में, कपूरथला में, संगरूर में, मलेरकोटला में और मोगा में। तो जो काम 75 साल के अंदर हुआ उससे दुगना काम पांच साल के अंदर पंजाब के अंदर करके दिखाएंगे आप लोगों को। यह मेडिकल कॉलेज बनेगा। मेडिकल कॉलेज का आइडिया कैसे आया? मान साहब बता रहे हैं, जब यूक्रेन के अंदर, यूक्रेन और रशिया का युद्ध हुआ, यूक्रेन के अंदर हमारे कई बच्चे मेडिकल की पढ़ाई पढ़ रहे थे, वो छोड़ छोड़ के वापस आए। उनमें साढ़े तीन सौ बच्चे पंजाब के थे। बड़े दुख की शर्म की बात है, यूक्रेन एक छोटा सा देश है, हमारे देश भारत जैसे इतने बड़े देश के बच्चों को एक छोटे से यूक्रेन जैसे देश में पढ़ने के लिए जाना पड़ता है। जब वो साढ़े तीन सौ बच्चे पंजाब लौट के आए, तब भगवंत मान साहब ने तय किया कि मैं इतने सारे मेडिकल कॉलेज बनाऊंगा पंजाब के अंदर, इतने बनाऊंगा कि पंजाब के बच्चे तो पढ़ेंगे ही, दुनिया भर के सारे बच्चे आके पंजाब के अंदर पढ़ाई किया करेंगे, पंजाब को एजुकेशन का हब बनाया जाएगा। अब अगले एक दो महीने के अंदर आपके लिए स्कीम ला रहे हैं। अब आपको किसी सरकारी दफ्तर में काम कराने की जरूरत नहीं है। आपको किसी भी दफ्तर में काम कराना है, आपको एक फोन नंबर दे देंगे, उस पे फोन करना, आप बताना आपको क्या काम कराना है। सरकारी दफ्तर से एक अफसर आपके घर आके आपका काम करके जाएगा, आपको किसी दफ्तर जाने की जरूरत नहीं है। पूरी क्रांति आने वाली है पंजाब के अंदर। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, अगर डेढ़ साल के अंदर आम आदमी पार्टी की सरकार इतने काम कर सकती है, पिछली सरकारों ने क्यों नहीं किए? आज साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए का पैकेज आपकी लोकसभा को दिया जा रहा है। पहले ये लोग कहते थे घाटे में चल रही है सरकार, घाटे में चल रही है सरकार, घाटे में चल रही है। हमारे पास इतना पैसा कहां से आ गया? साढ़े आठ सौ करोड़ रुपए एक लोकसभा हलके को दे रहे हैं, इतना पैसा कहां से आ गया? बिजली मुफ्त कर दी, इतने मोहल्ला क्लिनिक मुफ्त कर दिए, एक्सरे की मशीन आ रही है, दवाइयां सारी फ्री हो रही है, इतने स्कूल बन रहे हैं, कैसे, कहां से आया इतना पैसा? आम आदमी पार्टी की सरकार ईमानदार सरकार है, एक एक पैसा बचा रहे हैं। जो पैसा पहले सारे ये लूट के ले जाते थे, वो सारा पैसा अब आपके और आपके परिवार के, पंजाब के विकास के लिए इस्तेमाल हो रहा है।
ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਤਮਾਮ ਖਬਰਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣ ਲਈ Subscribe ਕਰੋ YouTube ਤੇ sachkahoon Punjabi ਚੈਨਲ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਦੱਬ ਕੇ ਪਾਓ ਲੇਟੈਸਟ ਅਪਡੇਟ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ।